दोस्तों आज है मेरी भाई की तिलक तो तिलक की तियारियां हो रही है काफी दिन से आपको कुछ वीडियो नहीं दे पाये थे और आगे भी हम वीडियो नहीं दे पायेंगे एक हपते तक क्योंकि एक हपते बाद साधी है तो साधी में भी बेस्तता कुछ जादा ही रहेगी तो आईए तिलक दिखाते हैं और तिलक इंज्वाय करवाते हैं अब दोस्तों यह रहा हमारा टेट जो आपने देखा अब जो है नास्ते का जुआर किया जा रहा है अलवाई ने मिठाई दियार किया है यह अपने दूले राजा है और यह जीजाजी तो जो है अब मिठाई हम पैंक करते हैं उसके बाद आगे कर दिखाते हैं तो दोस्तों यह आपने देखा मिठाई का रूम है यह और यह अपने दूले रागा तो यह भी हिल्प करा रहे हैं तो चलिए दिखाते हैं अब अब अबरा सीन खाने का अब यहां से सुरू होता है कारकराम तिलक का अबरा सीन खाने का रूम हैं कि अ थ chính सब दूफ में कि एड़ी स्काव कि उली कि एड़ी कि दोस्तों अभी जो है एक बजिया है और सभी लोगों को खाना खिला दिया गया और लास्ट में जो है हम लोग खा रहे हैं एक बजिया रात को सबको बिश्तर उस्तर पकड़ा दिया गया है हाँ ये हम तीन लोग हैं और वो जी जा जी है दूदे राजा उदर हैं बेट के खा रहा है और साथ में नहीं है वो तो खाने के बाद जो है विश्तर में चलते हैं और बागी दिखाते हैं सुबे का और ये रहा हमारा कारकरम सुबह का और लास्ट का और इन कारकरमों में हमारी माताय बहने होती हैं जब तक कारकरम चलता है तब तक मंगल गाती रहती है तो आप सुन पा रहे होंगे तो आइए इंजोर करते हैं कि दोस्तों ये रस्म जो आपने देखा इस रस्म को हमारे बहुचपूरी में हल्दी धान का रस्म बोलते हैं इसमें क्या होता है कि दोनों पच से हल्दी और धान लाया जाता है और उसको एक में मिक्स किया जाता है और फिर दोनों पच्छों में फिर दुवारा बाटा जाता है तो बाटने के बाद क्या होता है दोनों संबंदी अपना गमचा रखते हैं और उसमें गाठ बनानी होत जो जीतता है उसी में ऐसी ठीठोली माहोल बनता है है हंसी ठीठोली होती है और दोनो को बचृ के बैठके संकूल haha जो है डिस्कर्स करते हैं कि अब आगे क्या होना है बरात में कितने लोग आयंगे इसके बात का वीडियो दिखाएंगे इसके बात दिवाली आ रही है तो दिवाली का वीडियो दिखा रहे हैं आप लोगों को तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहें